अप्शकुनी द्वज बोलते हैं दर्जी से सिलाया हुआ कपड़ा बोलते हैं ऐसे लोग आज पूरे देज में राष्ट भक्ती सिखा रहें आपको यह जो बाबा मेंडे जैसा शेहर है जिसने राष्ट भक्ती सिखाने के लिए वहां गया था उनके मन में नहीं था उसके मन बाश्ट भक्त थे हर उकर अंग्रेजों के साथ में जुते बड़ाने वाले लोग, जमर buna कई बाबा मेंड़े से सावने लाना करने पकम बताद किजिए. ये जो गए थे अपने उस्साह में अपने जोश में जो गए थे ये जोश और उस्साह उनमें क्यों नहीं आता उनमें उस्साह खाली जाती है दंगल बढ़काने में क्यों आता है धर्मगत दंगल बढ़काने में उस्साह क्यों आता है रास्ट के लिए उस्साह उनके मन में क टिरंगा नहीं है डानी अंबानी का तिरंगा लगेगा खाती दूप से नहीं लगेगा गाव। अभी उसके पीछे है, मगर वो भावना हमने त्याग दी है, और हम रयान दागे का, अंबानी का तिरंगा लगाएंगे, और ऐसे जो लोग है, इसके उपर बारा साल के चली. एक बच्पश से ने देखता है कि संगा के साखाम है, जब एक स्कूल जाते हैं, सुबह तो मैं थोड़ा जल्दी जाता है, स्कूल में तो संगा की शाखा में घगवाध और दिखता है, मैं देखा कि घए भैराते हैं, मैंने अपने आपको से दिराती ने, उसके बाद में कु तो मेरे मन में ख्याला कि ऐसा तो हो नहीं सकता क्योंकि यह तो अच्छे लोग हैं तो मैं खुद जाकर एक बार देखा तो मुझे वहां में सब्सक्राइब और उसके बाद में कुछ सामाजी कार्यों में रुचे तो मैंने कि मैं अग्ले साल यहां पर जाके कुछुगां कि इसी को आरे सब्सक्राइब तो उसी समय सब्सक्राइब कर देखा वाहां में मैं एक राष्टर प्रेम रेली लेके गया तो हर साल में उस समय एक रेली निगा था पंदरागर चेपी जोड़े को और जब मैंने रेली शुरु करते हैं जो हेड़के वाज़की है जो आरे सेेके सब्सक्राइब के राष्टर वक्ति के भाते अपनी शाखा में लिए शीचा सब्सक्राइब क्या है तो मैंने वहां पर जब देख्या मुझे तिरंगा नेंगत दो हमने एक बैनर पर लिखा तो दो में राष्टर 2.9 पिस कि ज अब लगप पच्छार कारे करें तो हम वहां पे गेट पे जो और सुरक्षा कि अब कहा जाने पर आधे से जाने तिया गया जब आपको जाने दिया है जब मैं वहां पे देखा तो मुझे वहां पे तिरंगा कहीं पे भी धाजा है शक्वीज जन्वरी का दिन दिन तो हमने पूचिकि या आज चबी जनुरी का दीने पर जास तक दिने आज आज आपने ती रंगा नहीं कर रहे हैं और मुझे तब पता चला कि यह सही में नहीं लगाते हैं तो वहां पे कुछ सविस्वत जमा और मुझे बिला कि क्या स्टन करना है कर दें पर जबी जन रहे हैं और राष्ट्रतोज का यह कर रहे है रचाप्रसान कर रहे हैं तो वहां पर बहुत सारे समय खड़े हो गए और उने ने हमारे बैनार बगरी जो थे फाड़ने चानल जेंटे उदर उने ये किये तो बहुत सारे लोगों महां पर डंगा हुआ मुझे भी घेर के रखे उने और जैसे दैसे निकला और जो मेरे गाड़ी पर तिरंका लगाता हुए लेया और आरे से लगा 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 तो जन्वरी दो हुआ उस वक्त आपकी उम्र क्या हमी रगा एचिसा और आपके साथ में जो तीन मौजवानों के नाम आते हैं वो भी मेरे साथ के देख मेरे गाड़ी चालगता और गाड़ी वालगता तो 2008 में जैसा महूल था देश का और अभी 2002 कट्र माहूल दोनों क्या फर्ख मेंदा रगता है कुछ दीए देश की हारा कि आरे सस्कों भी तिरंगा लेहरा नहीं लगा यह मुझे तो नहीं पता लेकिन यह यह वह उस समय के बात है कि अभी लेहरा तो ने बोले कि अभी में कई में पड़ने आम आके 2002 से तिरंगा लेहरा तो मेरा कहना है कि बावन साल तक इसमें बात ज्यादा महत्वपूर्ण है कि जो देश को पुरे तिरंगे से पाठ देना चाहते हैं उनकी अपनी शाखा में तिरंगा नहीं लगता था एक नौजवानों की टोली आपको पता है 26 जन्वरी 15 अगस को नौजवानों की टोली निकलती है वंदे मात्रम भारत माता कीजिए और यह पुरंपरा चलती आ रही है 1930 से पहले से परंपरा ही चलती आ रही है मात्मा कांदी ने जो मंत्र दिया थ उसकी परंपरा है उस परंपरा के वाहन में यह सो लोग घूम रहते उस दिन शहर में तो इन्हों ने जो देखा कि राष्ट भक्ति पढ़ाने वाले वंदे मात्रम के लिए जबरदस्ति करने वाले तिरंगे के लिए अपनी बात करने वाले राजनिती करने वाले ऐसे जाते हैं तो वो तिरंगा चीनते हैं आप जाके देखिए कि राष्ट प्रेमी संगटनं का बैनर पढ़ते हैं जो लोग राष्ट प्रेमी संगटनं का बैनर पढ़ते हैं तिरंगा चीनते हैं अपने हेड़कॉर्टर पे तिरंगा नहीं लगाते हैं अपने घरों पे तिर मैं तो बोल रह título कि नाफ्पूर का शेर bueno इसमें राष्ट भक्ती सीखाद ुकुर्ण उसकेमन कोई बिस दंगल करना करना नहीं था जो उनके मंन में नहीं थी उन्हें कभी reap द्रड़ मुए करने वाले और उनकि शीत ने वाले लोग जब राष다면 डेजल्भ को सामने लाना पड़ता है और ये बताना पड़ता है कि ये शेर से मुलाकात कीजी ये जो गए थे अपने उस्साह में अपने जोश में जो गए थे ये जोश और उस्साह उन में क्यों नहीं आता उन में उस्साह खाली जाती है दंगल बढ़काने में क्यों आता है धर्मगत अंगल बढ़काने में उस्सा क्यों आता है राष्ट के लिए उस्सा उनके मन में क्यों नहीं आज भी RSS के DP पर तिरंगा नहीं है मोधी जी किसको समझा रहे तिरंगा लगाने की और अडानी अंबानी का तिरंगा लगेगा खादी ग्रामोध्योग का तिरंगा नहीं लगेगा क्योंकि आपको पता है कि सविधान में लिखा हुआ है कि तिरंगा खादी ग्रामोध्योग का लगेगा क्योंकि तिरंगे के पीछे वो ग्रामीन और कुटी रुद्योगों की भावना भी बुंगरू की भावना भी उसके पीछे है मगर वो भावना हमने त्याग दी है और हम रेयान धागे का अमदानी का तिरंगा लगाएंगे और ऐसे जो लोग हैं इनके ओपर 12 साल केज चली आपको मैं बता सकता हूँ 13 साल केज चली आपको मैं बता सकता हूँ कि इनके वागत तो जब्त किया हुआ तिरंगा पुलीस ने अपने जब्ती खाने में रखा वो अभी तक नहीं छोड़ा, अब उन पुलिस वालों पर तिरंगा के आउमान के और कोट के आउमाना की केस चालो हो गई, मगर तिरंगा मुपत नहीं हुआ, और यह हमको तिरंगा समझा रहे, यह हमको यह समझा रहे कि तिरंगा का सम्मान कैसे करना चाहिए, यह हमें समझा कि उसके बाद आपके कोई आफार धर्ज हूँ और तब से लेकर दोधर तेरा तबीकेश चलता है तो कैसा हुआ है पूरा यह माज़गी दोजार जब मिने तीरंगा वहां पर यह किया तो मैं अपका ध्यान अकरशी दिसमने करना चाहता हूँ तीरंगा तो बांते नहीं बां म्हान करके आले लगा है और हमें दिंप्ध्र ब्लाट है युद पहले धर्म को लाते हैं बाद में गाया तो दुसर्टर दो डुसरी बाश्त बाद मिल्टOOD अगते जब हम बंड़ मारता है तो आपके समयम कर सक् Tamil कंशे को做का पर फंप में में अ पर नहीं लाए इसमें सारा दर्ज है एक वन सेवन सिक्स उसका डिया भी आफिक गराफ्तार किया गया में वहां से दिल्दी पुष दिन रहा नवीजी से मिला मैं वाफ्ट पेवर में बढ़ा कि नवीजिंदर जी पे वी केस लगी है तो उनको मैंने इन से मुलाकात कि उकि स्ट्वर में इस तरीके से केस लगी है नवीजी तुक्यों की कैसे लग नहीं सकती है क्योंकि करोना वैक्सिन जबर दस्ति नहीं हो सकती नहीं हो सकती सुप्रेम कोट ने बताए कोरणा के वर्ग जो केसे सुई उसकी लग नहीं सकती केसे वैसी इनके उपार उनके मुख्यालाय में घुसने की केस लगा है तो सर्वजिनिक्स तर बोलते अभी आपने देखा होगा RSS मुख्यालाय को तिर्टक शेत्र का दर्जा दिया गया है तिर्टक शेत्र में जाने के लिए कभी ट्रेस्पासिं हो सकती है गया और यह तो 26 जनवरी 15 अगस के लिए तो सब के लिए खुला होता है सारेक शेत्र खुले होते है मुझे आपने एक डिसकेशन में मैंने देखा कि संबीत पातराजी कह रहे थे कि उस वक सबको तिरंगा र ही रहे और वह संबीत पातरा नाम का जो है खी रेंज्वा पकातर बोल्ड़ाल और इस सारी जूट का परचार करके शैत्ता में आये हुए आब बताये कि एक लड़का फरारी मं रहता है मैंनो क्यों क्यों कि तीरंगा उस्ने लाइर भाराई उसके उपर अट्याक होते हैं आज भी उनके उपर जिस तरीके से आट्याकिंग हो रही है जिस तरीके से उनके वह यह तो अच्छे रस्वपदार परिवार का है उसके घर तोड़ने की नोटीस देना, टेक्सेशन की नोटीस देना यह सारा जो करते हैं यह harassment है और यह harassment इसलिए करते हैं कि कोई देशबक्त उनके देशबक्ती पर सवाल न उटाए और यह तो ऐसा शेर है जिसने 2001 में पूरे देश में और दुनिया में जाहिद कर दिया कि यह देशबक्त नहीं है तो थो जाएग से लेकर 2022 इसा पुछ तक्लीफों का सामना को करना पड़ा अशा लगता हो आपको क्या रहा है रहा है नाइ मैं सोचता था कि मुझे गुछ गुछ गुवर्वर्मेंट नौकरी मिल जाए लेकिन मेरे उस पर केस दायरों के वज़े से मुझे सरकारी नौकरी मे तो अब इस साल आप देख रहे है कर घरघर तिरंगा का नारा बगाया जाए जाए और बच्चों को वड़ादे लिए जबरदस्ती बही किया जाए रहे है के बीस रुपए दो तिरंगा लेके चाहिए लोग रिलभे के वेतन से चानि तो क्या चाहिए बढ़ा तर्णा थो खागरा दिशेंकि मोधिजी की नारा आई ये अभी का नारा है ये डे लोगों कोखे शिक्षास रास्तरों хват मेरे को तो ध्यान में नहीं है। अजसे तक तो कहीं वेको साबित करते कोई को सलाम करूबा तो सब्सक्राइब करूबा तो सब्सक्राइब नहीं करते हैं। लोगों को ती रंगे के बारे में लेकिन ये रोज वागवा दर्श का अफवान करते हैं और उनको ये हैपसे हमारे सब्सक्राइब काफी अभी देखें कि कैसा कमर्शियल तरलाइज किया है रेलवे कर्मचारी को 36 रुपए में बेच रहे हैं पोस्ट ऑफिस वाले 25 रुपए में बेच रहे हैं बीजेपी कारेयले वाले 20 रुपए में बेच रहे हैं जो एंजियों और पाकीजियों सौंचता है वह 18 इनके लिए तिरंगा भी धन्दाई है संगी विशारदारा वालों के सोशल मेडिया अकॉंट को जब देखेंगे आप तो आपको एक प्रोफाइल पिक दिखेंगी कि भगवा हमारी शान तिरंगा हमारी जान ऐसे कुछ नारे लगाए जाते हैं तो डिपिक पे क्यों नहीं बाशन के लिए मेरे काका जब निकले थे तो आप देखलो मैं होस्पिटल के सामने छाती शी नातान के खड़े थे और रंगरेजों ने गोली मार के उनको मार दिया हमको सीखाएंगे हमको बताएंगे तीरंगा का सम्मान क्या होता है और तिरंगा क्या होता है ये उनको किसी राष्ट का संबंद आ नहीं कर सकते यह किसी किसी राष्ट के समी दहन करते इनकी इतनी एक विचार धारा है स्वैम के लिए जीते और स्वैम के लिए यह काम करते हैं यह तो राष्टदाज क्तामीर आपने देखाई हैं मावल साल से मैं तो कहता हूं यह वंदे बातरम दूसरे से कलवा राते हैं लेकिन अब जब हम वहां पर पूछए तो हरहर महादयों का नारा दे हैं और हमने वंदे बातरम का नारा दे हैं वह पे लाठी बसा है लेकिन हर साथ 15 अगास अच्छ जरुदी के मोक्ते तो इरन्मा लगार ला नहाया जाता है रहा है मुझे इस बार देखने में नहाई जब से मैंने पड़ा तब से मैंने आरे इसका मूझ देखा जब से मैंने आरे इसका मुझ देखा